स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। मैं Reena Mishra, आज मैं आपको कक्षा आठ की हिंदी पढ़ाने जा रही हूँ। ये बेटा आपका दूसरा लेसन है, cycle ki sawari। देखिए, इसमें से कुछ पैराग्राफ मैंने पढ़ा दिए हैं, आज उसके आगे हमें पढ़ाना है। आज देखिए यहाँ से पढ़ाना है मुझे। मुंह फुलाकर हमने कहा, भाई तिवारी, हम तो ज़रूर सीखेंगे, कोई आदमी बताओ। आदमी तो ऐसा है एक, मगर वह मुफ्त में नहीं सिखाएगा, फीस लेगा। दे सकोगे? कितने दिन में सिखा देगा? यही दस बारह दिनों में। और फीस क्या लेगा हमसे? औरों से पच्चीस लेता है, तुमसे बीस ले लेगा हमारी खातिर। हमने सोचा दस दिन में सिखाएगा और बीस रुपए लेगा। दस दिन बीस रुपए, बीस रुपए दस दिन, अर्थात दो रुपए रोजाना, अर्थात साठ रुपए महीना हो गया। हमने तिवारी जी से इतना ही कहा कि जाकर मामला तय कराओ, मगर जी में खुश हो रहे थे कि cycle चलाना आ जाए तो एक cycle प्रशिक्षण विद्यालय खोल दें और तीन चार सौ रुपये मासिक कमाने लगें। इधर तिवारी जी मामला तय करके गए करने गए, उधर हमने यह शुभ समाचार जाकर श्रीमती जी को सुना दिया कि कुछ दिनों बाद हम एक ऐसा विद्यालय खोलने वाले हैं जिसमें तीन चार सौ रुपये महीने की आमदनी होगी। श्रीमती जी बोली, तुम्हारी इतनी अवस्था हो गई मगर ओझापन ना गया। पहले आप तो सीख लो, फिर विद्यालय खोल लेना। मैं समझती हूँ कि तुम सीख ही नहीं सकोगे, दूसरों को सिखाना तो दूर की बात है। हमने बिगड़कर कहा, यह तुमने तुम में बड़ी बुरी आदत है कि हर काम में टोक देती हो। हमसे बड़े बड़े सीख रहे हैं तो क्या हम ना सीख सकेंगे? और पहले तो शायद सीखते या ना सीखते, मगर अब तुमने टोका है टोका है तब ज़रूर सीखेंगे। तुम भी क्या कहोगी? श्रीमती जी बोली, मैं तो चाहती हूँ कि तुम हवाई जहाज़ चलाओ, यह cycle क्या चीज़ है। पर तुम्हारे स्वभाव से डर लगता है, एक बार गिरोगे तो देख लेना cycle वहीं फेंक फाँक कर चले आओगे। इतने में तिवारी जी ने बाहर से आवाज़ दी। हमने जाकर देखा तो उस्ताद उस्ताद साहब खड़े थे। हमने शरीफ विद्यार्थियों के समान श्रद्धा से हाथ जोड़कर प्रणाम किया और चुपचाप खड़े हो गए। अब तिवारी जी जो है कहते हैं कि भैया ठीक है, एक आदमी है जो cycle आपको सिखाएंगे, लेकिन क्या है वो आपसे फीस भी लेंगे। तो लेखक कहता है कितना लेंगे? उन्होंने कहा कि पच्चीस रुपये लेते हैं, पर मैं तुम्हारे लिए बीस रुपये कर दूंगा, मतलब बीस रुपये ही आपसे लेंगे। अब जो है लेखक अंदर अंदर cycle सीखने के लिए बहुत खुश हो जाता है और जो है मन ही मन सोचता है कि चलिए अब जो है जब हम सीख लेंगे चलाना cycle तो एक प्रशिक्षण विद्यालय खोल देंगे और दो चार सौ रुपये मुझे मासिक मुझे मिलने लगेगा। यह समाचार जो है उधर जब तय हो जाता है तो जा कर के वो अपनी पत्नी को सुनाते हैं। कहते हैं कि अब मैं क्या है, जब cycle चलाना सीख लूँगा तो एक विद्यालय खोल लूँगा, जिसमें हमारे दो चार सौ रुपये की आमदनी हो जाएगी। श्रीमती उनके ओझेपन मतलब उनके इस पागलपन पे जो है कहती हैं कि तुम्हारी अभी अवस्था भले ही आप उम्रदार हो गए हैं, बड़े हो गए हैं, लेकिन अभी भी आपके अंदर वो पागलपन है। जो है पहले अभी सीखे नहीं हैं और जो है विद्यालय खोल लेना, खोलेंगे। अरे पहले क्या है, तुम सीख तो लो cycle, हमें तो लगता है कि तुम cycle सीख ही नहीं पाओगे। तब तुम्हारी जो लेखक हैं वो अपनी पत्नी से कहते हैं कि तुम्हारी बुरी, बहुत बुरी आदत है, बेकार आदत है, तुम हर समय टोकती रहती हो, हमसे बड़े बड़े तो लोग सीख लेते हैं, हम कैसे नहीं सीख पाएँगे। तुम जो है टोका मत करो। श्रीमती जी कहती हैं, लेखक की पत्नी कहती है कि ऐसा है, मैं तो चाहती हूँ कि तुम हवाई जहाज़ चलाओ, क्या आप हवाई जहाज़ चला सकते हो? जो है मैं जानती हूँ कि जिस दिन तुम cycle से गिर जाओगे उसी दिन वही cycle फेंक के चले आओगे। तभी जो है तिवारी जी आवाज़ देते हैं और जो है देखते हैं जा कर के उस्ताद साहब खड़े थे और वो इस तरह उनके सामने पेश आते हैं जैसे कोई विद्यार्थी हाथ जोड़कर उनको उनको प्रणाम करते हैं और चुपचाप खड़े हो जाते हैं। उसके बाद बेटा अगले, अगला जो पैराग्राफ है आपको अगले वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊँगी। धन्यवाद।